सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार बेटा। आ, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में हम लोग Home Science जो सेकंड ईयर का पेपर है उसके पिछले साल का पेपर और इस साल के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दोनों को एक साथ डिस्कस करेंगे। और ये पेपर जो है इसके ऊपर काफ़ी बच्चों को ये डाउट था कि सर आ, कौन सा पेपर हमारे आएगा, तो उस पूरे पेपर के ऊपर हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि एक्चुअली ये जो पेपर है आप लोगों के Home Science का, इसमें इसका जो सिलेबस है वो BA part first second, ये देखिए एक बार आप लोग, पहले मैं पिछले साल के पेपर का डिस्कशन आप लोग के साथ कर लूँ, उसके बाद हम लोग जो है इसमें आगे बढ़ेंगे। आ, पहले आप लोगों के सामने पेपर का डिस्कशन, आ, ये देखिए पिछले साल का पेपर कैसा आया था। आ, यानी पेपर का नाम आपके का है फूड एंड न्यूट्रिशंस, यानी आहार और पोषण, ये आपके पेपर का नाम है। और ये 75 नंबर का आएगा, यानी 75 मार्क्स का। नब्बे मिनट आपको मिलेंगे। आ, पिछले साल भी इसमें 90 मिनट ही मिले थे, हालांकि इसमें 3 घंटे लिखा हुआ है। और कहीं से भी आप लोग पेपर को सॉल्व कर सकते हो। तो जिस तरीके के क्वेश्चन आए थे एक बार मैं आप लोग के साथ डिस्कस कर लेता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हो, भोजन को परिभाषित कीजिए और प्रोटीन के वानस्पतिक और प्राणिज स्रोतों के नाम, संपूरकता है, आयोडीन की कमी के लक्षण हैं, है ना, I R D A की फुल फॉर्म है, इसके बाद आप फ्लोरीन की अधिकता है, ज्वर के लक्षण हैं, उपचारात्मक पोषण क्या है, और कैलोरी को परिभाषित कीजिए, और भोजन में मिलावट से आप क्या समझते हैं। तो ये इस तरीके के क्वेश्चन थे। और आप किसी भी सेक्शन से कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो। दो क्वेश्चन जो है दोनों क्वेश्चन यूनिट के कर सकते हो अथवा वाले भी, जैसे भोजन के पकाने की विधियां और भोजन की शरीर क्रियात्मक एवं मनोवैज्ञानिक कार्यों का वर्णन, ये दोनों क्वेश्चन आप लोग <coughs> जो है कर सकते हो। आ, इसी प्रकार से आप देखोगे कि यूनिट सेकंड में से आप लोग दोनों क्वेश्चन कर सकते थे, कैल्शियम के शरीर में क्या कार्य है और इनकी कमी के प्रभाव। देखिए ये अभी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं, अभी आप पिछले साल का पेपर शेयर कर रहा हूँ। प्रैक्टिकल की फाइल के ऊपर भी इसी वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर कर दूंगा। देखिए संतुलित आहार और आहार आयोजन के लाभ क्या है। फोर्थ यूनिट की तरफ हम लोग जाते हैं। आ, ये देखिए आप, साधारण जो गर्भवती महिलाएं हैं आ, उनके लिए कौन-कौन से पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है, उसकी मात्रा। चौथी यूनिट में आप कब्ज के कारण, लक्षण और आहारीय परिवर्तन, then typhoid के कारण, लक्षण और आहारीय लक्षण, आहारीय परिवर्तन सॉरी। फिर पांचवी यूनिट में से आप देख पा रहे हो कि बीएमआर क्या है और फैक्टर्स कौन-कौन से हैं जो इसको प्रभावित करते हैं। इसी प्रकार से जो सी सेक्शन है वहाँ पर प्रोटीन के वर्गीकरण है, उसकी कमी है, ये विटामिन ए के कार्य है, कमी, प्रभाव और स्रोत। इसी प्रकार से जो है ब्रेस्ट फीडिंग यानी स्तनपान के लाभ, बोतल से दूध पिलाने से होने वाली हानियों के बारे में, ये ऐसी कुछ क्वेश्चंस हैं। देखिए आप बहुत प्रैक्टिकल टाइप के क्वेश्चन इस पेपर में आते हैं, तो ये पेपर उतना टफ नहीं है। अब हम लोग इसके सिलेबस के ऊपर फिर चलते हैं, सिलेबस वाले सेक्शन के ऊपर, और सिलेबस वाले सेक्शन में हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। एग्जैक्टली क्या है, फूड एंड न्यूट्रिशन, सॉरी ये वाला जो सिलेबस है वो आपके उसमें आता है फूड एंड न्यूट्रिशंस। और फूड एंड न्यूट्रिशंस में आप देख पा रहे हो कि कोई भी दो यूनिट आप चाहो तो देख सकते हो, कोई भी दो यूनिट। अब कोई दो यूनिट आपको कौन सी देखनी है ये आपको देखना है कि कौन-कौन सी दो यूनिट आप लोग देख पा रहे हो। आ, लेकिन मेरा ये मानना है कि आपको जब दो यूनिट आप लोग सर्च करोगे तो ये सिलेबस थोड़ा सा मुझे बड़ा लग, लग रहा है यहाँ पर फूड एंड न्यूट्रिशंस का, लेकिन फिर भी आ, देखिए पहली यूनिट से आप लोग जैसे पिछले साल प्रोटीन के बारे में पूछ लिया लेकिन कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट के बारे में नहीं पूछा है, तो इस बार आपको वसा और कार्बोहाइड्रेट के कारकों के बारे में पढ़ लेना चाहिए पूरा, और उसके जो उसके बारे में उनका ज्ञान और उसका संगठन और क्लासिफिकेशन आप लोग देख लेना, आ, ये बहुत ज़रूरी है। और इनकी कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं, इनकी कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं। इसके अलावा यूनिट सेकंड से आप लोग इस बार खनिजों के बारे में पूछ लेना, पिछले साल खनिज में सिर्फ कैल्शियम पूछा था, इस बार आपको लोहा, आयोडीन इनके बारे में थोड़ा सा देख लेना चाहिए। तो मिनरल्स की कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं ये यहाँ पर देखना आप लोग। आ, पानी से संबंधित एक क्वेश्चन, विटामिन का तो देखो पिछले साल भी आया था, इस साल भी आएगा। तो विटामिन पिछली बार विटामिन ए पूछा गया था, इस बार जो है आप लोग vitamin B one, B two और फॉलिक एसिड और विटामिन सी के बारे में थोड़ा सा देख लेना। इसके अलावा वाटर का जो है डिस्ट्रीब्यूशन कार्य और वाटर बैलेंस क्या है, ये एक क्वेश्चन यहाँ से जरूर देखना क्योंकि पिछले साल यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं था। आ, संतुलित आहार पिछले साल भी पूछा जा चुका है, आ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि संतुलित आहार तो इस साल भी पूछा जाएगा। ये क्वेश्चन आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, इसके अलावा ये जो क्वेश्चन है एडवांटेज ऑफ मील प्लानिंग, यानी आपका जो खाना है उसमें मील प्लानिंग का क्या रोल है, और factors to consider while planning of the meal, यानी हम खाने के यानी आहार के जो कौन-कौन से तत्व हैं जिनको आप लोग कंसीडर कर सकते हो, इसके एडवांटेज आप लोग देखिए। चौथी यूनिट में आप लोग देख रहे देख पाओगे तो देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि एक तो ओवरवेट और अंडरवेट के ऊपर एक क्वेश्चन आ सकता है। एक क्वेश्चन ऊपर से आप लोग पर्पज ऑफ डाइट थेरेपी, यानी इसका जो डाइट थेरेपी है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है, डायबिटीज़ के बारे में थोड़ा सा देख के जाइए और हेपेटाइटिस के बारे में देख के जाइए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आजकल। और यूनिट जो पाँच है ना, वहाँ आपको एक तो पिछले साल क्वेश्चन पूछा जा चुका है फुल एडल्ट्रेशन का, तो इस साल आप लोग जो है फूड प्रिजर्वेशन यानी जो आ, भोजन को संरक्षित करने वाली जो विधियां हैं उनका भोजन का संरक्षण है और किस प्रकार से भोजन को ख़राब होने से रोका जा सकता है, उसकी कौन-कौन सी टेक्निक्स हैं, इसके ऊपर आप लोग घर, घर पे ही हम कैसे जो है भोजन को ख़राब होने से रोकें, इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है और बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। बेसल जो मेटाबॉलिक रेट है यानी बीएमआर जो होती है, इस पे ऊपर पिछले साल भी क्वेश्चन आया था, इस साल भी हंड्रेड परसेंट आएगा, तो इसको आप लोग देख करके चलें। और ये जो है सी सेक्शन यानी factors influencing the total energy requirement, यानी जो ऊर्जा की रिक्वायरमेंट है उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं और एनर्जी के जो है सोर्स कौन-कौन से हैं, इसके ऊपर एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है। तो कोई भी दो unit, you have to need to select any two unit. और आज की रात आप लोग रिवीजन कीजिए, आप लोगों को सबको मेरी तरफ से शुभकामनाएं। और प्रैक्टिकल की फाइल के ऊपर कल मैं आपको रूम में आकर के बता दूंगा, तो किसी भी बच्चे को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अ, हम लोग प्रैक्टिकल की फाइल के लिए आपके कमरे में आकर के आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे कल मॉर्निंग शिफ्ट में, तो किसी स्टूडेंट को इसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस लेने की आवश्यकता नहीं है। अ, एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि ये यूनिट ऐसी है कि इसमें आप लोग चार्ट का प्रयोग करोगे तो आपको ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी, आप लोग आसानी से जो है, अ, फ्लो चार्ट और डायग्राम के माध्यम से इस पेपर को अच्छा कर सकते हो। Thank you so much, keep watching and keep sharing the video with your friends. Thank you so much.